नमस्कार दोस्तों, तो हम इस सीरीज में देखेंगे Animate CC 2025 वर्जन को कि किस टाइप से यूज करते हैं, इसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होता है, इसको हम कैसे इंस्टॉल करते हैं। इस सीरीज में हम ए टू जेड करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे Animate CC में हम वर्क करते हैं, यहाँ पे कार्टून कैसे बनाते हैं। तो हम पहले तो हम बात करते हैं बेसिक सी चीज़ को कि हम कैसे इसको यूज करते हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट होता है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब Animate CC जो है आप इसको फ़ोन पे यूज नहीं कर सकते हैं। आपको जो भी फ़ोन होता है उस पे आप यूज नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको पीसी या तो लैपटॉप का होना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आप जो है इसको यूज कर सकते हैं। फ़ोन पे बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो सबसे पहला जो ज़रूरी चीज़ होता है पीसी या लैपटॉप होना ज़रूरी होता है। उसके बाद हम अगर बात करते हैं, अगर मान लीजिए आपके पास पीसी है, ठीक है, अगर पीसी है आपके पास या तो लैपटॉप है, पीसी या लैपटॉप है, इसके लिए आपको जो है अच्छा पीसी लैपटॉप होना चाहिए। कम से कम जो है पीसी अगर लेते हैं तो यहाँ पे रैम जो है आपको रैम जो है सिक्सटीन जी बी का होना चाहिए, तभी आप जो है अच्छे से वर्क कर सकते हैं। इसी टाइप से जो है अगर आप लैपटॉप भी लेते हैं इसमें भी आपको सिक्सटीन जी बी का होना ज़रूरी होता है। आप इसके लिए जो है कम कंप्यूटर या पीसी जब लेते हैं, इसके जो है प्रोसेसर है अच्छे से लें। कम से कम जो है इसके लिए आप जो है सिस्टम की रिक्वायरमेंट होता है कम से कम पचास हज़ार तक का होना चाहिए। अगर बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार तक का अगर लैपटॉप या पीसी लेते हैं तो आप उसमें काम करने में आपको आसानी नहीं होगा, बहुत मुश्किल होगा। अब जैसे कई बार क्या देखते हैं कि आप यूट्यूब पे जाते हैं, यूट्यूब पे जाते हैं तो बहुत सारा कहानी बना हुआ वहाँ पे, आपको क्या लगता है वो कहानी जो है बिल्कुल एक आदमी ने बनाया, ऐसा नहीं है। हो वहाँ पे एक टीम वर्क होता है। जैसे मान लीजिए वहाँ पे हो सकता है बीस आदमी भी पचास आदमी भी काम कर रहा हो, तो वहाँ पे जैसे कोई भी यहाँ पे देखते हैं तो क्या होता है कि हर दिन एक एक कहानी अपलोड किया जाता है। आपको लग रहा होगा कि उस कहानी को बनाने में मुश्किल से एक घंटे या एक दिन में बन जाता, नहीं, एक कहानी को बनाने में मिनिमम जो है 10 से 15 दिन या 20 दिन भी लग सकते हैं अगर अच्छा कहानी बनाते हैं तो। और उसमें से भी एक आदमी का काम नहीं होता, उसमें भी बहुत सारे आदमी होते हैं जिसमें कि कुछ कैरेक्टर बना रहे होते हैं, कुछ कहानी लिख रहे होते हैं, कुछ स्केच कर रहे होते हैं, कुछ बैकग्राउंड बना रहे होते हैं, कुछ एनिमेशन कर रहे होते हैं। तो ये प्रॉपर जो है एक टीम वर्क का काम है। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप अकेले Animate CC में काम करें और पूरा का पूरा कहानी को क्रिएट करें तो आप वो कर सकते हैं, लेकिन उसमें होगा कि आपको टाइम लगेगा। स्टार्टिंग में जब आप सीखेंगे तो और भी ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि आप खुद से एक जो है, अब मान लीजिए क्या करेंगे, आप खुद से एक कहानी भी लिखेंगे। मान लीजिए फर्स्ट स्टेप क्या होता है, स्टोरी लिखना। जब स्टोरी लिखेंगे फिर इसमें जो है कैरेक्टर कितने आएगा, कैरेक्टर कितने आएगा। मान लीजिए इसमें हो सकता है कि आप जो है 10 कैरेक्टर भी आ सकता है, 20 कैरेक्टर भी आ सकता है, या जो है 5 कैरेक्टर भी आ सकता है। तो ये डिपेंड करता है कहानी पे कि कहानी में कितने कैरेक्टर हैं। उसके बाद क्या करते हैं, आपको पता चल गया कि इसमें कैरेक्टर कितने बनाने हैं, तो आपने उसको कैरेक्टर को इस टाइप से बना लिए। कैरेक्टर बनाने के बाद क्या करते हैं, इसमें वॉइस ओवर करते हैं। वॉइस ओवर करेंगे। वॉइस ओवर जब कर लेते हैं तो फिर क्या करते हैं, हम इस कैरेक्टर को जो है एनिमेशन के लिए ले जाएंगे। एनिमेशन के लिए इसको हम एनिमेशन करेंगे। एनिमेशन करने के बाद हम क्या करेंगे, स्टेज को क्रिएट करेंगे। एनिमेशन के बाद हम जो है स्टेज, स्टेज हम बनाएंगे। अब स्टेज पे क्या करेंगे, हमारा जो सीन होता है स्टेज पे हमारा कैरेक्टर कौन-कौन सा होना चाहिए, तो उसको हम क्या करेंगे, हम उस सीन को क्रिएट करेंगे। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक बैकग्राउंड होगा, बैकग्राउंड होगा, उसके बाद वहाँ पे मान लीजिए हमारे पास 3 2 जो भी कैरेक्टर है उस कैरेक्टर को लेकर आएंगे, क्योंकि कैरेक्टर को जो हम एनिमेशन किए हैं वो एनिमेशन वाला कैरेक्टर को हम जो है यहाँ पर लेके आएंगे। अब यहाँ पे कैरेक्टर जब आ गई है तो हम क्या करेंगे, फिर से हम यहाँ पे सीन्स को कैरेक्टर के साथ साथ वॉइस ओवर को भी लेके आएंगे, वॉइस ओवर को लेके आएंगे। अब इस वॉइस के साथ साथ इस दोनों को, इसको और इसको, अब क्या करते हैं, यहाँ पे एक न्यू सीन बनाता हूँ। अब हमारे पास क्या हुआ है, कैरेक्टर आ गया और प्लस वॉइस दोनों जो है एक स्टेज पे आ गया।
एक स्टेज पे जो है दोनों आ गया। अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस वॉइस को, इस वॉइस को यहाँ कैरेक्टर के अकॉर्डिंग एनिमेशन करेंगे, इसको जो है एनिमेशन करेंगे इसको, और इसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग इस कैरेक्टर को एनिमेशन करेंगे। तो ये सभी का सभी जो प्रोसेस होता है बहुत ही लंबा होता है। अगर आपके पास स्केचिंग नॉलेज है तो फटाफट आप कैरेक्टर बना सकते हैं, आपको मिमिक्री आता है तो आप वॉइस ओवर कर सकते हैं, उसके बाद आपको एनिमेशन आता है तो आप कैरेक्टर को एनिमेशन कर सकते हैं। तो बेसिकली कोई भी चीज़ को जब कहानी को बनाते हैं वो तीन स्टेप में जो है, तीन स्टेप, तीन स्टेप में जो है क्रिएट होता है कोई भी जो कहानी बनाते हैं। तो हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए फर्स्ट स्टेप जो होता है, हम जो है स्टोरी लिखेंगे, उसके बाद कैरेक्टर बनाएंगे, उसके बाद एनिमेशन करेंगे। ठीक है, ये जो है तीन स्टेप मेन रूप से होता है। अब इस तीनों स्टेप को सीखना आपको बहुत ज़रूरी होता है। बेसिकली स्टोरी आप कहीं से भी लिखवा सकते हैं, कैरेक्टर आप खुद से बनाना पड़ेगा, एनिमेशन आपको खुद से बनाना पड़ेगा। अब इसमें एक और चीज़ होता है जो वॉइस ओवर, वॉइस ओवर जो होता है जो मिमिक्री करता है, या तो आपको अगर आ रहा है जो वॉइस, जो स्टोरी लिखेंगे उसी को वॉइस ओवर कराना पड़ेगा। आजकल दोस्तों एक चीज़ और आपको बता दूं कि बहुत सारा बोलता है एआई टूल आ गया, लेकिन आपको ध्यान रखना दोस्तों, एआई टूल जितना भी आपको वॉइस ओवर कर लें, जो एक्चुअल जो वॉइस होता है हम लोग का, उस वॉइस ओवर को मैच नहीं कर पाएगा एआई टूल, और जो इम्प्रेशन होता है वो इम्प्रेशन एआई टूल जो है नहीं देता है। और यूट्यूब पे वैसा ट्रेंड अगर देखें तो आपको बहुत कम मिलेगा कि कहानी को क्रिएट किया गया है एआई के साथ में। तो हम इस सीरीज को जो है प्रॉपर डिटेल से हम जो है कोई भी कैरेक्टर को हम कोई भी स्टोरी जो होता है स्टोरी को क्रिएट करके दिखाऊंगा कि कैसे हम इसको क्रिएट करते हैं। और हर टाइप का एनिमेशन, चाहे वो एनिमल्स का हो, ट्री का हो, बैकग्राउंड का हो, ए, जो ह्यूमन का हो, और जैसे बहुत सारे कैरेक्टर इंसेक्ट होते हैं, छोटे-छोटे जो कीड़े होते हैं, वो सभी का एनिमेशन करके इस, इस सीरीज में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये जो है फर्स्ट वीडियो है और आगे इस पे कंटिन्यू वीडियो आएगा। जैसा कि मैंने आपको मैसेज पहले ही दिया था कि हम जो है नए साल पर एक जो है Animate CC का जो है नए सीरीज लाने वाले हैं। तो ये हमारा जो है सीरीज आया है और ये जो है आशा करता हूँ आप इसको सपोर्ट करेंगे। और आप, लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ यहाँ पे हर चीज़ आपको फ्री में मिलेगा, चाहे वो कोई भी चीज़ का एनिमेशन हो। अगर शुरू से आप इस सीरीज को देखते हैं तो आप एक Advance Level का कार्टून एनिमेटर बन सकते हैं। जिसको कि बिल्कुल जीरो नॉलेज है वो भी मेरे सीरीज को देख के अच्छा एक्सपर्ट बन सकता है। अब मैं इसमें आपको अगर दिखाऊं मैं थोड़ा सा जो है किस टाइप का कहानी होगा, आप देख सकते हैं हमारे पास जो है कुछ देखिए यहाँ पे जो है एक जो है लेडीज है कुछ इस टाइप से जो है चल रही है, जो एनिमेशन हुआ है। इसके जो बैकग्राउंड है आप देख सकते हैं बैकग्राउंड भी एनिमेशन हो रहा है। इस टाइप का एनिमेशन हम करेंगे क्रिएट करके। आप यहाँ देखिए ये जो बर्ड है इस टाइप का जो है उड़ रहा है जैसे चल रहा है, देखिए आपको। अब इसी टाइप में अगर हम इसमें देखते हैं, देखिए ये कैरेक्टर क्या हो रहा है, बैठ के और चेयर पे कुछ इस टाइप से हो रहा है। अब ये जो कैरेक्टर है ये हमारा पहले सीरीज में हम ऑलरेडी दिखाए थे, लेकिन मैं एज ए एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि इसको हम कैसे हम जो है अच्छे से मूवमेंट करेंगे। अब देखिए गॉड का एनिमेशन भी है, आप देख सकते हैं अच्छे से एनिमेशन। आप देखिए यहाँ पे जो है वाटरफॉल है, जिसको कि हम स्पेशल इफेक्ट के तौर पे भी हम जो है दिखाते हैं Visual इफेक्ट में। अब यहाँ पे देख सकते हैं कैंडल का एनिमेशन, जो फ्लेम का एनिमेशन होता है। तो हम इसको प्रॉपर डिटेल से हम इस सीरीज में जो है Animate CC के बारे में हम बात करेंगे। मैं टीचर नहीं हूँ, कोई इंस्टीट्यूट में मैं पढ़ाता नहीं हूँ। मैं एक काम करता हूँ कंपनी में, जहाँ पे कि मेरे पास जो नॉलेज है उसको हम SHARE करते हैं और जिस टाइप से वर्क होता है उसको मैं यहाँ SHARE करता हूँ। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोग जो है अच्छे से सपोर्ट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि हमारा होगा Animate CC के ऊपर।